दोस्तों नमस्कार, जैसे कि पता था एच एम ऑपरेटर का रिजल्ट आ चुका है और उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डेट भी आ गई है, पंद्रह एक से इक्कीस एक तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा। पूरे ऑपरेटर की डेट आई है, आप दे सकते हो। और कट ऑफ तो भाई बोल ही नहीं सकते क्या है, दे सकते हो। जनरल कैटेगरी चौरानवे, एस सी में उन्यासी, एस टी में पैंसठ, ओ बी सी NCL वाला उसमें एट्टी सेवन और ई डब्ल्यू का सेवेंटी फाइव ड्रिल ऑपरेटर की पोस्ट। अदर देन कुछ पोस्टें थी इकहत्तर, साठ, अड़तालीस, छियासठ, चौंसठ। ये आपका कट ऑफ हो गया पूरा, ठीक है। आप देख सकते हो कि क्या क्या बोलें आप, कट ऑफ तो देख ही सकते हो, क्या हालत है कट ऑफ की देख ही सकते हो आप। 98, 98, 97, मैंने पहले कहा था 97, 98 बहुत बच्चे हैं, लाइन लग गई भाई इसमें। हैवी लाइसेंस पाने के बाद इतना कट ऑफ जाना इम्पॉसिबल लग रहा है। इतने नंबर आए कैसे भाई, वो भी इतने इतने नंबर, पता नहीं पढ़ने वाले बच्चे। पर खैर ठीक है, इनकी मेहनत उनके हाथ में होगी, है ना। लेकिन पेपर लीक बहुत हुए हैं, रियलिटी ये है, लेकिन वो बात की बात है। लेकिन बच्चों नंबर लाए तो उनकी मेहनत हमको दिख रही है कि भाई इतने नाइन्टी सेवन मतलब बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, मतलब पढ़ने वाले बच्चे हैं, एच एम ऑपरेटर बहुत सारे, इतने सारे कट आप देख सकते हो। नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स, अरे बाप रे, है ना। मतलब ये तो उम्मीद से कहीं ज़्यादा कट ऑफ है। ओबीसी जनरल कैटेगरी, बाप रे लाइन लगी पड़ी है। मतलब जनरल कैटेगरी में नाइन्टी फोर नीचे कोई बात ही नहीं कर रहा है, देख सकते हो आप पीडीएफ के नीचे अट्ठाईस पेज की पीडीएफ है। ये आपके सामने पूरा चला दिया मैंने स्लाइड स्क्रीन, ठीक है। ये जो कट ऑफ है ये अनप्रेडिक्टेबल है, एट्टी प्लस कट ऑफ है, ठीक है। कुछ बच्चों सेवेंटी फाइव आए हैं ओबीसी कैटेगरी में, ठीक है। ये एट्टी प्लस कट ऑफ है आपका, ठीक है। ये देख सकते हो हालत, देख सकते हो क्या हालत है इस समय। कट ऑफ तो भैया अनप्रेडिक्टेबल है, इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं। एच एम अब वो बच्चे जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पंद्रह एक से इक्कीस एक तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा एच एम ऑपरेटर का, जिसका एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसका रिजल्ट आ चुका है। अब अपना बच्चा सेलेक्ट करें, है ना, जो जिस कैटेगरी बिलोंग करता है। Seventy five general category last है, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव में लाए हैं बच्चों ने, seventy three, seventy one, seventy three भले आए हैं, लेकिन ये बच्चे सेलेक्ट होना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इनका जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो कहीं ना कहीं ये मार खाएंगे, ठीक है, उसमें। क्योंकि अभी सिलेक्शन के बाद आपको जो ज्वाइनिंग दी गई पोस्टों के अकॉर्डिंग डेढ़ गुना बच्चे बुलाए जाते हैं, गौर करना हमेशा, है ना। तो seventy one, seventy two, seventy three थोड़ा मुश्किल है, ठीक है, लेकिन पीडीएफ में नाम है तो चांसेस पूरा है आपका, ठीक है। ये बात बता दूं मैं, जितनी पोस्ट है उतने ही बच्चे सेलेक्ट होंगे, ज़्यादा सेलेक्ट करेगा नहीं, तो कुछ बच्चे इसमें रिजेक्ट होंगे, डेढ़ गुना बच्चे सेलेक्ट किए गए हैं, मतलब बहुत बच्चे बुलाए गए हैं इसमें। दे सकते हैं आपके सामने पूरी पीडीएफ चला दी मैंने। टोटल दस सौ सोलह बच्चे बुलाए गए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, ठीक है। दस सौ सोलह बच्चे बुलाए गए तो जो बच्चे बाउंड्री पे हैं, जैसे कि जनरल कैटेगरी इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, उनहत्तर, सत्तर, तो उनका मुश्किल ही है, ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल है, बाकी ऊपर वाले पे भरोसा है, अपनी मेहनत पर भरोसा रखें, ठीक है, क्योंकि जितनी पोस्ट है उतने ही बच्चे सेलेक्ट करेगा ना, ज़्यादा सेलेक्ट तो करेगा नहीं, है ना। तो S T S T category जो एकदम बाउंड्री पे है उनका मुश्किल है, नाम है पीडीएफ में, लेकिन ये होने वाला है, क्योंकि डेढ़ गुना बच्चे बुलाए गए हैं, है ना। जैसे पिछली बार छः सौ उन्नीस पोस्टें आई, आई थी तो लगभग बारह सौ बच्चे को मतलब बुलाया गया था, है ना, तो आधे बच्चे बाहर भी निकले थे, इस बार वही है, है ना, तीन सौ प्लस साढ़े तीन सौ पोस्टें हैं और इतने बच्चे बुलाए गए, आप समझ सकते हो, तो कुछ बच्चे यहाँ बाहर निकलेंगे, लेकिन हाँ जब सेकेंड लिस्ट आएगी तो उसमें नाम आ जाता है, ठीक है। तो ढेरों शुभकामनाएं उन बच्चों को, ढेरों बधाई, लाख लाख बधाइयाँ और शुभकामनाएं ढेरों।